तो क्या हल चाल स्वागत है आप सभी का सोलो कॉनकर रैंक पुश वीडियो में खोप आप सभी लोग अच्छे होगे आप लोग का रैंक पुश भी अच्छा चल रहा होगा अब भाई बंदों का जो में केस्चन रहता है ना वो रहता है कि भाई येस के बाद प्लस नहीं हो रहा क्या करें तो देखो तीन तरीका होता है भाई कॉनकर पुश करने का एक होता है अग्रेशन दूसरा होता है डाइनामिक और तीसरा होता है सर्वाइवल अब बात कर लेते हैं aggression gameplay की जैसे कि नाम से पता चल ला है aggression जो बंदे केवल kill के लिए खेलते हैं उनका plus तो अराम से हो जाता है अगर उनका minus भी होता है तो वो एक match में plus निकाल लेते हैं dynamic gameplay की बात करें तो इसमें बंदे kill भी निकालते हैं और survive भी करते हैं ज्यादा तर बंदे क्या करते हैं कि ज्यादा तर सर्वाइबल पर ध्यान देते हैं वो kill पर ध्यान देते हैं और ace तक तक तो अराम से आ जाते हैं लेकिन ace के बाद उनका plus होता नहीं क्योंकि जित्ता हो सके ना तो आप लोग को kill निकालने का try करना ही चाहिए अब बंदे बोलते हैं भाई हमारे पास low end device है तो fight कैसे लें क्योंकि जैसी fight engage करने जाते हैं सामने वाले पास रहता iPhone या कोई अच्छा device तो हमें बड़े अराम से मार के चला जाता है तो क्या करें देखो जिस जिस भाई के पास भी low end device है वो try किया करो हमेसा mid range fight लेने की और अगर enemy आप पे push करता है तो भाई हमेसा net का use किया करो और आप लोग को एक basic चीज़ बताता हूँ भाई training ground ये चीज़ आपको ही पता है कि भाई training करने से आपका reflex, gameplay सब अच्छा होगा लेकिन बंदे करते क्या है ना कि game start करते हैं एक TDM लगाते हैं और फिर match में चले जाते हैं तो आपको करना क्या है कि केवल 5 minute daily training करनी है भाई लोग मैं guarantee देता हूँ अगर आप 5 minute daily training करोगे ना तो आपका gameplay next level हो जाएगा और आप लोग जादे तर shotgun prefer कि अगरो close range में अगर आपके पास low end device है क्योंकि भाई सामने वाला बंदा कुछ भी मार के चला जाएगा लेकिन अगर आपकी एक गोली पड़ेगी ना तो भाई सीधा गुटनों पे दिखेंगे भाई ट्राई कि अगरो कि हर मैच आपका 3-4 किल निकले निकले 3-4 किल निकाल कि अगर आप survive करते हो top 10 ना तो भाई 20 प्लस आपको guaranteed देगा ही देगा चाहे ace हो चाहे ace master और इसका बेश तरीका है भाई event पे आओ recall उठाओ और helicopter नो बैटो निकल जाओ और अगर मेरी वीडियो आपके लिए थोड़ी भी helpful हो ना तो प्लीज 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 जार subscribe कर देना बहुत मैनत करता हूँ आप लोग के लिए और ये वाला gameplay आप लोग पूरा देखो भाई इस match में आईसी इसी चीजे हुई थे ना मेरे साथ ती क्या ही बता है भाई मैं 1-1 SP बचता हूँ और तुम लोगी बता ना क्या मेरे चिकेंडेन होता है कि नहीं भाई इवेंट पे अपने 2 kill हो गयते तो मैं इजी वहाँ से निकल जाता हूँ गाड़ी उठाता हूँ और चला जाता हूँ बंदों की तलास में और जाता हूँ गटका क्योंकि भाई इस इवेंट की बगल अगल न बंदे ऐसा गाड़ी नचाते है तो मैं भी सोचता और अब यह आप लोग यह इस प्रे देखना और बताना बंदे का रियक्शन क्या रहा होगा अब दो बंदों का गेम बजाने के बाद मैं इवेंट की तरफ जाई रहा होता हूँ तब ही एक भाई और आ जाते हैं और भाई तुम लोग इस बंदे को याद रखना क्योंकि भाई के साथ अपना आगे मीट अप होता है और अभी यह वाली फाइट इंजॉय करो यह वाली भूप फट्ट बंदे को बढू जाद के रहा है मिट्स दॉपे लुपे लुपे तुम लुपे लुपे नव अब ये भाई पीना इंटी बहुत गंदा चला रहा था अब भाई चाहता तो मुझे मार देता है लेकिन भाई थोड़ा सा इधर उतर हो गया और मैं भी हील करके भाई को अराम से मार देता हूँ जोन बनने का वेट करी रहा था कि तब ही जोन चला जाता है रोजक के उपर और मैं भी सोचता हूँ भाई सीधा सेंटर पकड़ूँगा ताकि पूरा मैच अराम से खेल सकूँ अब सामने वाला श्नैपर टावर रहता है सरकल में और मोस्ट आफ दे जोन यहीं पर कटता है तो मैं आता हूँ यहां का गेट खुला रहता है तो मुझे लगते कोई बंदा ना हो लेकिन भाई यहां रहता है खाली अब यहां पर होल्ड करी रहा होता हूँ कि तब ही एक गाड़ी आ जाती है और बस तुम लोग आल पर हमारी इसकी बात सुनना मढ़ना मत रैंक पुश चल रहे हैं कि तुम उपर अब नीचे से और में दूकर कर इस बंदे से मत मेरे रेंग पूश्ट चल ला है तो मैं भाई से कह देता हूं तुम सूर्ड करो इस अब ब्रम Christmas को लाड़ा जाते। उनके रेंग पूश्टों कि बैंग तुम्स आप जाते हैं कहते हैं उपर आजाओ क्या मैं कहता हूं नहीं बैए उतने दोनों को बैन मैं भाई को अपना नाम बताता हूं और तब भाई का रियक्शन देखना और तुमने तो मुझे मारा था वहां पे एस्ट वाल के से इवेंट पे याद है क्या मेरे पास पी-90 थी और ये वहीं पी-90 वाल बंदा रहता है जिससे अपनी इवेंट के बगल फाइट हुई थी अरे वह कालेक अपने प्रहें भाई मैंने लेक है सब्सक्राइब कर लेते हैं तो मैं भी चारू तरफ देख रहा होता हूं कि कोई दिख जाए बेक बंदा भाई राइट में आके मेरे पे काफी देर से नेडवेट डाल लाता तो मैं भी सोचता हूं भाई को मैं भी डरा देता हूं थोड़ा अब भाई दस सेकेंड में जोन आने वाला तो मैं भी नीची वाले भाई से कहता हूं कि भाई तुम निकलो मैं आ जाओंगा मैं तो यहां बच जाता हूं लेकि नीचे वाले भाई का डबा हो जाता है और मैं जैसे ही आगे बढ़ता हूं बस यहां से आप लोग फाइटिंग जो है करो अब टूटल तीन बंदे बचेते और आप लोग को क्या लगता मेरा यहां से चिकन डिनर होगा या नहीं वीडियो पॉस्ट करो और जाके कमेंट शेक्चर में एक बार बता के आओ अब राइट वाला एक बंदे को मार देता तो मुझे समझ में आ गया थी कि एक कॉक्रोच वाला बंदा बचा और एक राइट वाला और लास्ट सरकल में जो बंदे कॉक्रोच चलाते ना राइ कि अगर हो कि हाथ में हमेशा क्लोज रिंज वाली गन हो तूकि भाई यह उतर करके मार भी देते हैं अब बैस सरकल तो अपने पर था बस वेट था कि राइट वाला बंदा दिख जाए मुझे लगा था कि राइट वाला बंदा साफ बन के राइट से ही आएगा तो एक मॉली डाल देते हो लेकिन भाई क्या करते हैं देखना आप लोग होप यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन बाई